नमस्कार दोस्तों दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे OVERDRINKING के बारे में। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया, शराब हमारी सिग्नलिंग को थोड़ा ओल्डर कर देती है। हमारी बॉडी में जो दो तरह की सिग्नलिंग होती है ना, वो इनिबिटरी होती है और एक्साइटेटरी होती है। वो इनिबिटरी को इंक्रीज कर देती है और एक्साइटेटरी को डिक्रीज कर देती है। बट हमारा ब्रेन का भी बहुत ज़्यादा बड़ा मैंने रोल भी बता चुकी हूँ। जब हम शराब पीते हैं वो एडाप्टिव रिस्पॉन्स देता है, वो क्या करता है, उस चीज़ को बैलेंस कर लेता है। बट मैं यहाँ पे आपकी बात करूँगी, हम जब OVERDRINKING करते हैं दोस्तों, जब हम OVERDRINKING कर जाते हैं ना, तो हमारा ब्रेन भी उसको संभाल नहीं पाता है। तो दोस्तों यही मैं आज की प्रॉब्लम लेके आई हूँ कि हमें OVERDRINKING नहीं करनी है, हमें अपनी बॉडी का ध्यान रखना है, क्योंकि इस केस में क्या हो रहा है, हमारा ब्रेन भी फेल हो जा रहा है उस चीज़ को बैलेंस करने के लिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा ब्रेन इस चीज़ को बैलेंस क्यों नहीं कर पा रहा है। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया, अल्कोहल क्या करता है, इनहिबिटरी को वो क्या करता है, इंक्रीज कर देता है और एक्साइटेटरी को डिक्रीज कर देता है। सेम हमारा ब्रेन क्या कर रहा होता है, उस, उस चीज को बैलेंस कर रहा होता है, ठीक है। दोस्तों हम यहाँ पे बात करेंगे OVERDRINKING के बारे में। दोस्तों जब हम OVERDRINKING कर लेते हैं ना, तो क्या होता है, आ, हमारा ब्रेन खुद ही फंस जाता है। दोस्तों हमारा ब्रेन क्या कर रहा होता है, उस चीज को संभाल रहा होता है, बट वो नहीं संभाल पाता है और वो जो चीज़ अच्छी करने जा रहा था वो बेकार हो जाती है। तो यहाँ पर देखते हैं वो ऐसा क्या हो जाता है कि हमारा ब्रेन ही खुद फंस जाता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में जो कि OVERDRINKING हो जाता है। यहाँ पे क्या होता है, हमारा टॉलरेंस होने लग जाता है, न्यूरो अडाप्टेशन हो जाती है, विड्रॉल सिम्टम्स हो जाता है, न्यूरोकेमिकल्स इम्बैलेंस हो जाता है और न्यूरोटॉक्सिसिटी हो जाती है। दोस्तों यहाँ पे हम टॉलरेंस की बात करेंगे। जब जब हम OVERDRINK कर लेते हैं तो हमारा बॉडी क्या करती है, उस जो हमारा ब्रेन जो पहले जब हम कम शराब पी रहे थे तो उसमें वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिस्पॉन्स, बहुत ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स देता है हमारी बॉडी को। लेकिन क्या होता है, जब आप ज़्यादा शराब पीने लग जाते हैं तो हमारा बॉडी का जो रिस्पॉन्ड होता है ना वो थोड़ा कम हो जाता है, उस चीज़ का वो हैबिचुअल होने लग जाता है। इस वे में क्या होता है कि आपको ज़्यादा शराब पीने की आदत हो जाती है, क्योंकि बॉडी उस तरह से रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहा है, तो इस वजह से आप उस चीज़ के लिए टॉलरेंस हो जाते हो। नेक्स्ट क्या है, न्यूरो अडॉप्टेशन। दोस्तों जब हम ज़्यादा शराब पीते हैं तो हमारे ब्रेन में कुछ चेंजेस होने लग जाते हैं, हमारा ब्रेन कुछ स्ट्रक्चर और फंक्शनल दोनों में चेंजेस करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, जो न्यूरोकेमिकल्स हैं और जो और जो न्यूरो रिसेप्टर्स हैं ना, वहाँ पे चेंजेस हो जाते हैं। उसकी वजह से क्या होता है, हमारा न्यूरो अडाप्टेशन हो जाती है। यहाँ पे हम बात करेंगे विड्रॉल सिम्टम्स के बारे में। दोस्तों जब हम ज़्यादा शराब पीने लग जाते हैं तो हमारी बॉडी में विड्रॉल सिम्टम्स हो जाता है। इसमें क्या होता है, अगर आपने, क्योंकि यहाँ पे हमारी बॉडी क्या होती है, हमारी बॉडी अब पूरा डिपेंड हो गई है शराब के ऊपर, क्योंकि हमारा ब्रेन क्या कर रहा था, उस चीज़ को बैलेंस कर रहा होता है। क्योंकि हमारी बॉडी में इतना ज़्यादा इनहिबिटरी सिग्नलिंग हो रही है तो एक्साइटेटरी को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर देता है, ठीक है। इस वे में क्या होता है, अगर आपने शराब नहीं पीना तो आपको विड्रॉल सिम्टम्स हो गए, आपको पीना ही पड़ेगा शराब। और आपने अगर शराब छोड़ दी तो आप बीमार हो जाओगे, आपको ट्रीजर्स होने लगेंगे, आपको एंजाइटी हो जाएगी और आपको बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है।
दोस्तों, यहाँ पे हम बात करेंगे न्यूरोकेमिकल इम्बैलेंस के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है, हमारा जब हम शराब पीते हैं तो हमारी जो हमारी जो बॉडी में जो न्यूरोकेमिकल्स होते हैं ना, वो अनबैलेंस हो जाते हैं। जैसे कि गाबा हो गया, ग्लूटामेट हो गया, सेरोटोनिन हो गया, डोपामीन हो गया, तो ये सारे अनबैलेंस्ड कर जाएँगे और ये जब इम्बैलेंस कर जाएँगे तो हमारी बॉडी में बीमारियाँ होने लग जाएँगी। हमारी बॉडी का पूरा सिस्टम बिगड़ जाएगा अगर सिग्नलिंग अच्छे से नहीं हुई तो। दोस्तों, यहाँ पे हम बात करें न्यूरोटॉक्सिसिटी के बारे में। दोस्तों, जब हम ज़्यादा शराब पीने लग जाते हैं तो हमारे न्यूरॉन्स क्या वो डैमेज होने लग जाते हैं और उनका काम भी अच्छे से नहीं होता है। दोस्तों, ये इतनी सारी प्रॉब्लम्स जुड़ी हुई हैं Overdrinking से और इन सब प्रॉब्लम से क्या होता है, हमारा ब्रेन भी परेशान हो जाता है, वो खुद ही फंस जाता है क्योंकि उसने क्या किया, उसने क्या किया, एडॉप्टिव रिस्पॉन्स दिया और जब वो एडॉप्टिव रिस्पॉन्स दे रहा था तो वो उतना ही बैलेंस कर रहा था। तो इस केस में क्या हो रहा है, जब अल्कोहल पीने से जब हमारा जो इनहिबिटरी सिग्नलिंग जो बढ़ रहा था तो उसी के अकॉर्डिंग जो एक्साइटेटरी था ना वो और बढ़ते जा रहा था। तो अगर जब शराब नहीं मिली तो ये तो इतना ही था क्योंकि हमारी बॉडी में इनहिबिटरी तो कम होता जा रहा है, तो शराब पीने की वजह से वो इतना इंक्रीज था। अगर आपने शराब नहीं पी तो वापस वो डाउन हो जाएगा और इसकी वजह से कितना ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है दोस्तों, आप मर भी सकते हो। दोस्तों, इतना Overdrink करने से आपकी डेथ भी हो सकती है। तो दोस्तों, आप थोड़ा ध्यान रखिए, आप थोड़ा शराब को जानिए, शराब आपकी बॉडी में कर क्या रहा है। दोस्तों, शराब पीने से आपकी बॉडी इम्बैलेंस हो रही है। दोस्तों, ऐसा मत होने दीजिए, अपने ब्रेन को समझिए, अपनी बॉडी को समझिए, इतना लोड मत आने दीजिए उस पर। तो दोस्तों, शराब पीने से इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपको शराब नहीं पीनी चाहिए, आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। अगर दोस्तों आप शराब पीते हो तो आप डेंजर जोन में आ सकते हो और जैसे कि मैंने बताया आपकी डेथ भी हो सकती है, क्योंकि इतनी ज़्यादा शराब पीने से ना, जितना ज़्यादा आप शराब पियोगे उतना ज़्यादा आपका ब्रेन और ज़्यादा मुसीबत में आने लग जाएगा। उसकी वजह से ही आपकी डेथ भी हो सकती है, आपकी बीमारियां भी हो सकती हैं। चलिए दोस्तों, आज का टॉपिक मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। आशा कर रही हूँ आप Overdrinking नहीं करोगे, अपनी बॉडी का थोड़ा ध्यान रखोगे। मैं तो आपको रिकमेंड करूंगी आप शराब नहीं पीजिए, क्योंकि शराब कोई सोल्यूशन नहीं है आपकी प्रॉब्लम्स का। जो प्रॉब्लम्स आपके लाइफ में आ गई हैं थोड़ा सोल्यूशन पे ध्यान दीजिए, ना कि प्रॉब्लम्स पे, क्योंकि प्रॉब्लम्स आती रहेंगी और जाती रहेंगी, इसको थोड़ा साइड में रख दीजिए। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर देना। फिर मिलते हैं नई टॉपिक के साथ। आज के लिए नमस्कार।